Hello everyone, welcome to A A online solution. Good evening सभी को। तो आज हम लोग पढ़ेंगे इंग्लिश का chapter number two, me and the ecology bit. Okay, इसको हम लोग पूरा एकदम अच्छे अंदाज से इसको समझने की कोशिश करेंगे और जब आप इसको समझ लीजिएगा तो फिर मुमकिन है कि जितना सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस है वो एकदम आसान से बन जाएगा। ओके, आवाज़ मेरी जा रही है आप लोग को एकदम क्लियर, पूरा स्क्रीन क्लियर दिख रहा है। गुड इवनिंग जी। ओके, भीम, सुरेंद्र, ओके चलिए, तो आवाज़ जा रही है मेरी? चलिए तो स्टार्ट करते हैं। Me and the ecology bit, इसको हम लोग एकदम हिंदी में फुल एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ने वाले हैं, एकदम आसानी भाषा में, आसान भाषा में, है ना। अगर मैं इस चैप्टर को same to same, same to same अगर ट्रांसलेट कर दूं तो थोड़ा सा अजब टाइप का लगेगा, मतलब जो लिखा हुआ ऐसा मजा आ जाए पढ़ने में कि लगे हाँ यार कुछ स्टोरी हम पढ़ रहे हैं। तो आइए पढ़ते हैं। इसके जो राइटर का नाम है Joan Lexau. ओके, इसके बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं और आप मुझे इस आईडी पे डायरेक्ट मुझे फॉलो कर सकते हैं, नीचे इस डिस्क्रिप्शन में इस सबका लिंक दिया हुआ है। ओके डियर, चलिए तो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए हम लोग पढ़ते हैं me and the ecology bit, है ना। इसके लीटर है, राइटर है कौन, ऑथर कौन है, Joan Lexau. ये ECOLOGY मतलब क्या होता है? ECOLOGY मतलब होता है एक ऐसा स्टडी है, ECOLOGY क्या है, एक स्टडी है, एक अध्ययन है, एक पढ़ाई है जिसमें मानव, मानव और जंतुओं के बीच, मानव और पेड़ पौधों के बीच, है ना, इनके बीच का जो रिलेशन है, पर्यावरण के मानव, मानव जंतु पेड़ पौधे पर्यावरण के बीच का जो रिलेशन है उसको बोलते हैं ECOLOGY, ठीक है ना। और अगर ये खराब होता तो हमको इसको सुधार, सुधारने की जरूरत भी पड़ती है। ओके, तो चलिए यहाँ पे ध्यान से देखते हैं, ध्यान से देखेंगे और समझेंगे इसको अच्छे तरीके से, ताकि इसका सब सवाल एकदम आसान से हल हो जाए। देखो क्या बोलता है, Joan Lexau's प्रेजेंट लेसन। तो Joan Lexau क्या कहते हैं, एक लेसन को प्रेजेंट करता है, मतलब हमारे सामने लेसन को लाके दिखा देता है, बताता है इस किताब में क्या प्रेजेंट करता है, क्या प्रस्तुत करता है। Me and the ecology bit brings how out how the issues issue of preserving environment and saving ecology is very bodies bodies concern and difficult to save. देखो क्या बोलता है ना, सोल्व। Joan Lexau क्या बोलता है, जो ECOLOGY bit है ना, जो हमारा जो ECOLOGY है इसके बारे में बताता है कि प्रिजर्विंग, देखो प्रिजर्विंग मतलब होता है सुरक्षित करना, जो हम पर्यावरण को जो सुरक्षित करते हैं, तो पर्यावरण को सुरक्षित करना और ECOLOGY को बचाना जो है ना, हर एक आदमी के लिए एक चिंता का विषय बना हुआ है ना, चिंता का एक विषय बना हुआ है, और इसे सोल्व करना, इसको हल करना बहुत ही कठिन है, बहुत ही डिफिकल्ट है। ओके, Preaching about ecology is easy but it is difficult to abide by the rules of ecology preservation. देखो प्रीचिंग मतलब क्या होता है, प्रीचिंग मतलब तुम डिंगे हाँकना। जैसे यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट आते हैं खूब डिंगे हाँकते कि हम ये जानते हैं वो जानते हैं। तो यहाँ पे देखो प्रीचिंग अबाउट ECOLOGY, ECOLOGY बहुत बहुत ECOLOGY के बारे में देखो क्या होता है, बहुत लोग बोलता है ना हाँ हमको ECOLOGY के बारे में ये करना चाहिए, हमको पेड़ पौधा लगाना चाहिए, हमको ये करना चाहिए, हमको गंदगी नहीं फैलाना चाहिए, पॉल्यूशन नहीं करना चाहिए, करना चाहिए, सब बकवास करता है, सब बोलता है। बहुत ये बोलना बहुत ही आसान है, यानी कि डिंगे हाँकना, एकदम लाम के मीम कर देना, एकदम हाथ पैर खींचना, समझ में आ रहा ना, यानी कि यहाँ का वहाँ तिल का ताड़ करना बहुत लोग जानता है और ये बहुत आसान है। But it it is difficult to abide by the rules of ecology preservation. तो बोलता है लेकिन लेकिन ECOLOGY को सुरक्षित करने के लिए जो रूल्स, जो नियम है उसको फॉलो करना बहुत ही डिफिकल्ट है, ये बोलता है। ओके, तो देखो यहाँ पे देखो यहाँ पे एक फिगर दिया गया, यही होता ना जब ECOLOGY को बचाने के लिए बाहर जाते हैं तो save water, save earth, save tree करते हैं। लेकिन यहाँ पे देखो ये सब क्या किए हुए, ये डंडा पकड़े हुए, लकड़ी है ना, लकड़ी ये भी तो पौधे वाला है ना। तो देखो ये है मतलब इस, इसके बारे में यहाँ फिगर क्यों दिखा रहा, Joan Lexau जो रा, रा, राइटर है, जो ऑथर, ये बोलता है ये देखो यार ये क्या कर रहा, ये तो हमको, ये तो खुद सेव वाटर क्या करेगा, सेव अर्थ सेव ट्री क्या करेगा, ट्री को तो खुद काट काट करके ऐसा बनाता है। अच्छा आपने भी देखा होगा अगर स्कूल से स्कूल से कभी मार्च निकलता है, सेव सेव ट्री करके मार्च निकलता है ना, सेव ट्री सेव ट्री, तो बच्चा क्या करता है एक एक बैनर बनाता है और वहां पे लिखता है पेपर में सेव ट्री, और नीचे एक लकड़ी लगाता है। लकड़ी कहाँ से लाता है, लकड़ी लाता है पेड़ पौधे बगल में रहता है, उसको तोड़ तोड़ के लगा लेता है, तोड़ तोड़ के लकड़ी यहाँ पे लगा लेता है और नारा लगाता है सेव ट्री सेव ट्री। तो भाई तो पहले तो खुद ही खराब काम कर रहे हो तो फिर सेव ट्री कैसे हो पाएगा। चलिए इस कहानी पढ़ते हैं क्या बोलते हैं यहाँ पे। देखो sure it is hard to get people to work for ecology. तो राइटर ने भी मान लिया ये बहुत ही हार्ड है, मतलब पक्का ये एकदम कंफर्म है कि ECOLOGY के बारे में लोगों को बताना बहुत ही मुमकिन है, है ना। लोग समझ ही नहीं पाएंगे, लोग बोलेंगे हाँ, एक कान से सुनेंगे दूसरे कान से उड़ा देंगे। ये मतलब लोग को ECOLOGY के काम के बारे में, ECOLOGY के बारे में बताना बहुत ही मुश्किल है। Everybody is in favour of it, हर कोई इसके फेवर होते हैं। हाँ यार सही बात बोल रहे, पेड़ पौधे लगाना चाहिए, बिल्कुल सही बोल रहा है ना, हमें पेड़ पौधे लगाने चाहिए, पॉल्यूशन नहीं करना चाहिए, हर कोई सहमत इसके लिए। Of but nobody wants to do anything about, लेकिन इसके बारे में कोई कुछ करना नहीं चाहता है। At least I am doing something, लेकिन जब ऑथर बोलता है चलो मैं तो कुछ कर रहा हूं ना, going around telling people what they should do, है ना, लोगों को क्या करना चाहिए उसको मैंने मैं लोगों को जाके घूम घूम के लोगों को क्या कर रहा हूँ बता रहा हूँ। ये कौन बोल रहा, आई के मतलब यहाँ पे ऑथर हो गया। But all I get it is a lot of back talk, लेकिन जब मैं बताने जाता हूँ तो लोग क्या करता है उल्टा मेरे पे बोलते हैं जाओ यार तुम अपना करो, ठीक है तुम अच्छा काम करो, ठीक है तुम जो करो तुम करो। मतलब बैक मतलब जो बोलते हैं ना फीडबैक कैसे बोलते हैं, जैसे हम किसी को समझाते हैं हाँ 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 ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है तुम करो तुम करो, ऐसे मतलब <laughs> उल्टा बैक टॉक कर, मतलब वही खुद बोलते हैं, ये क्या बोलेंगे उसको खुद समझा के भेजा जाते हैं और कुछ होता नहीं। ये लोगों के ऐसा रवैया है, है ना।
I have this paper route, बोलता है मेरे पास एक रूट प्लान है, पेपर रूट है। My father had one when he was kid, जब मेरे पिताजी बच्चे थे तो आ, मेरे उनके पास भी एक पेपर रूट हुआ करता था, जब प्लान हुआ करता था, है ना। So he made me get one last year, तो लास्ट ईयर मुझे भी ये पेपर रूट जो है मुझे दे के गया। But it and my homework, क्या बोलता है, between it and my homework I hardly have time for playing ball and stuff. तो बोलता है ये जो पेपर रूट है और ये जो मेरा होमवर्क, इन इनमें मैं इतना बिजी रहता हूँ कि मैं प्लेइंग कभी बॉल भी खेलने का मुझे टाइम नहीं मिलता और दूसरा काम करने का, दूसरा कुछ प्ले करने का टाइम नहीं मिलता। Some days I get in only a few days, few inning. क्या बोलता है ना, कुछ कभी कभी तो ऐसा होता है जब हम खेलने के लिए जाते हैं तो कुछ ही इनिंग खेलते हैं, फिर हमारा टाइम हो जाता है, लोगों को जा जाके बताना है। करता क्या है, बट एनी हाउ, फिर भी चाहे जो, on Saturday when I collect, है ना, क्या बोलता है, फिर भी, बट फिर भी ऑन सैटरडे मतलब हर शनिचर को दिन, हर शनिवार के दिन मैं क्या करता हूँ, कलेक्ट करता हूँ। क्या कलेक्ट करता हूँ, कूड़ा कचरा जो फेंका हुआ रहता है ना उसको क्या करता है, कलेक्ट करता है। I put in a good work for ecology, क्या बोलता है, मैं ECOLOGY के लिए एक अच्छा सा काम कर रहा हूँ। लाइक लास्ट सैटरडे मॉर्निंग, क्या बोलता है, पिछले सैटरडे को सुबह में it was a good collecting day, मतलब बहुत अच्छा कलेक्टिंग हुआ था। पिछले बार जब सैटरडे को मैं गया था कलेक्टिंग करने के लिए, मतलब इधर उधर फेंका हुआ रहता है ना, जैसे कुछ आ, क्या बोलते हैं, पेप्सी पी लिया फेंक दिया, है ना, डिब्बा होता है ना, चिप्स खा लिया फेंक दिया, तो वो सब जो फेंक देता है, तो बोला उस पिछले सैटरडे को मैंने बहुत सारा कलेक्टिंग किया था। It had just turned spring and a lot of people were outside. तो बोला गया क्यों इतना कलेक्शन क्यों हुआ पिछले बार, क्योंकि पिछले बार ना एक स्प्रिंग समझ रहे हैं ना, वसंत ऋतु था उस टाइम, ठीक है, वसंत ऋतु था, और उस टाइम वसंत ऋतु में क्या होता है, लोग बाहर निकलते हैं, चिप्स खरीदते हैं, ये खरीदते हैं, वो खरीदते हैं, खाते हैं और यूं ही फेंक देते हैं, इसलिए मुझे बहुत ज्यादा कलेक्शन हुआ। अब देखो बोलता क्या, I went to Mister Williams house, क्या ऑथर कहाँ गया, मिस्टर विलियम्स के घर गया। एज यूजुअल, मतलब हर हमेशा की तरह, he tried to pretend he is not home, मतलब हमेशा वो जो है ना अपने आप को ये बताने की कोशिश कर रहा था कि मैं घर में नहीं हूँ। कौन, Mister Williams. Type everybody, comment everybody, Mister Williams ये कोशिश कर रहा बताने के लिए कि मैं घर में नहीं हूँ। But I see him burning leaves in the background, है ना, लेकिन राइटर बोलता है लेकिन मैंने उसके पिछवाड़े, मतलब घर के जो पीछे वाला जो जगह होता है ना, उसको क्या बोलते हैं, खंडहर बोलते हैं ना, खंडहर। तो घर के खंडहर में मैंने देखा कि वो पत्तियों को क्या कर रहा था, जला रहा था। सो ही इज सक, अब उस इस बार जो है वो क्या हुआ, पकड़ा गया। ही पेज मी, वो मुझे रुपया देता है, एंड आई टेल हिम, तो मैं उसे क्या बोलता हूँ, बोला उन, उन्होंने मुझे, जैसे कि ये जब जाता था ना कचरा, विलियम मिस्टर विलियम्स के घर गया तो जब कचरा वहां से लाता था उठा तो इसको पैसा मिलता है। तो उन्होंने क्या बोला, ऑथर क्या बोला उसको, you shouldn't burn those leaf, आपको ये सब पत्तियां जो जला रहे हैं ना इसको नहीं जलाने चाहिए। It's bad for air, bad ecology, है ना, ये जो है एयर वायु के लिए और ECOLOGY के लिए एकदम बुरा चीज है। You should make a compost pile like we do, मतलब बोला जा रहा कि जो आप जो जला रहे हैं ना इसको आप कंपोस्ट बना सकते हैं, ठीक है, कंपोस्ट बना सकते हैं। Put in the leaf garbage and stuff good for the garden, बोला गया कि आप जो पत्तियां, आपके जो पत्तियां हैं, जो गार्बेज है, जो कूड़ा करकट है और जो दूसरे सामान है, उनको क्या करना चाहिए, एक गार्डन में फेंकना चाहिए, गार्डन में, क्योंकि गार्डन में क्या होगा ना, गार्डन जब आप कंपोस्ट को गार्डन में जब फेंकोगे तो गार्डन में पेड़ पौधा बहुत अच्छे तरीके से उगेगा। अभी भी देखते हैं बहुत सारे किसान लोग क्या करते हैं जी, आ, जो घर से कूड़ा कचरा निकलता है, जो खाना वगैरह बनता था, अब तो गैस का जमाना आ गया, पहले क्या होता था ना, पहले देखे होंगे घर के सामने जो घर से कूड़ा कचरा निकलता था, खाना चूल्हा से निकलता था, गोईठा जो बनता था ना खाना, तो उसको उठा के क्या फेंकता था, मतलब गोईठा से जो राख जो बच जाता था उसको उठा के बाहर फेंकता था, बाहर फेंकते फेंकते एकदम पूरा ढेर बन जाता है, उसको अगर खेत में इस्तेमाल करता है तो बहुत अच्छा अनाज उगता है, है ना। ही डजंट एग्री और hang his head in shame, मतलब जो मिस्टर विलियम था उसको कुछ भी वो सहमत, मेरी बात से सहमत ही नहीं हुआ और उसको जरा भी शर्म नहीं आई मेरी बातों पे। He says that compost pile in your job at home Jim, it is it, है ना, इजंट इट। तो कौन बोलता है, मिस्टर विलियम से बोलता है कि कंपोस्ट बनाना तो तुम्हारा काम है ना, बहुत आसान है, तुम ये कर सकते हो ना जिम। ये जिम नाम रहता है जो जो है ना वहां पे जो कचरा उठाने गया कौन रहता है, वो जिम रहता है। यस आई से प्राउडली, तो मैंने उसे क्या एकदम यस, हम एकदम घम मतलब गर्व के साथ बोला हाँ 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 ये तो मेरा ही काम है, यस यस। तो बोला क्या, which would shock the idea I have, I hate working with compost which I do. तो उनका जो आइडिया था, उनसे जो वो जो मिस्टर विलियम था, उनका जो आइडिया था कि हमको कंपोस्ट नहीं बनाना, ये सब नहीं करना, लेकिन वो उसे नफरत करता था, लेकिन मैं नफरत नहीं करता हूँ, मैं उसको करता हूँ, कंपोस्ट बनाता हूँ, इकट्ठा करता हूँ ताकि ECOLOGY हमारा सही रहे। देखो मिस्टर विलियम्स क्या बोलता है, well done, well don't you take a little more trouble with it, put enough dirt on top of each layer. क्या बोलता है मिस्टर विलियम्स बोलता है, ऑथर को बोलता है, यानी कि जिम को बोलता है कि सुनो सुनो यार, तुम तुम जो काम करते हो ना, तुम जो आम, क्या बोलता है कंपोस्ट जो तुम बनाते हो ना, तो तुम्हारे लिए बहुत आसान सा काम है। तो ऐसा काम करो ना, जो कंपोस्ट बनाते हो ना, तो उस कूड़ा कचरा के ऊपर ना एक थोड़ा सा मिट्टी डाल दिया करो, है ना, डर्ट मतलब मिट्टी डाल दिया करो, एक लेयर बना दिया करो। क्यों? Then we wouldn't have this noise pollution, मतलब अगर आप मिट्टी डाल दोगे तो ये नॉइज पॉल्यूशन नहीं होगा, मतलब मजाकिया अंदाज में बोला ये नॉइज पॉल्यूशन नहीं होगा, है ना, नॉइज पॉल्यूशन। अब नॉइज पॉल्यूशन ये गाड़ी वाला पॉल्यूशन नहीं बारे में बोला, नॉइज पॉल्यूशन मतलब गंदी स्मेल जो था। तो बोलता क्या जिम क्या बोलता हूँ, आई से अच्छा अच्छा, यू मीन नॉइज पोल्यूशन, अच्छा आपका मतलब कि नॉइज पोल्यूशन के बारे में आप बोल रहे हैं। तो बोलता नो नो नो, नहीं नहीं, he says I mean your compost smell up the whole. तो मिस्टर विलियम का बोलता नहीं यार ऐसी बात नहीं है, मेरा कहने का मतलब ये हुआ ना कि आपका जो कंपोस्ट, जो तुम्हारा कंपोस्ट है ना, पूरी गली को एकदम महका के रखता है, पूरा खराब गंध स्मेल आता है, ठीक है। तो अब देखो आगे क्या होता है, माई फीलिंग आर हर्ट, कौन ऑथर बोलता है, my feeling are hurt but that doesn't stop me from trying again. जो मिस्टर विलियम ने जो बातें बताई है, जो बातें बोली है, उससे मेरी भावनाओं को ठोस पहुंचा है, बट फिर भी, लेकिन that doesn't stop me from trying, लेकिन मैंने फिर भी ये काम करने की कोशिश नहीं छोड़ा। I go to collect from miss, miss देखिए मिस ग्रीन, देखो क्या बोला गया, मैं जो है अब जो है मिस ग्रीन के पास गया। पहले कहाँ गया था, पहले गया था मिस्टर विलियम्स के पास गया था, ओके। सबसे पहले कहाँ गया था, मिस्टर विलियम्स के पास गया था। अब कहाँ गया, मिस ग्रीन के पास गया। I have to call her Miss Green because if I call her Mrs she says she doesn't have change to pay me. मतलब मैं जो ग्रीन जो है ना उसको मैं मिस ग्रीन बोलता हूँ, मिस, क्योंकि अगर मिस को मिसेज अगर बोल दूंगा तो गुस्सा हो जाती है और क्या बोलती है कि मेरे पास छुट्टे नहीं है, पैसे नहीं है। और अक्सर देखो म-, महिलाएं अक्सर ऐसे ही होती है, कोई अगर एजेड महिला रहेगी ना, अगर चालीस साल की महिला रहेगी, आ, मेरे साथ एक ऐसा होता है, मैं आपको बताता हूँ, चालीस, चालीस साल की कोई महिला रहेगी, अगर आप उसको बोल देगा मिसेज तो उसको गुस्सा लगेगा। मतलब महिलाओं क्या, महिलाएं क्या चाहती हैं, हमको थोड़ा कम एज बताए, मेरा ज़्यादा एज नहीं बताए। ऐसा हुआ था एक बार मैं जब बस से जा रहा था, समझे, एक बार मैं बस से जा रहा था तो एक लेडीज थी, कम से कम तीस साल की थी, ठीक है। तो मेरा बैठने का सीट था, वहाँ पे खड़ी थी। हम बोले, हम क्या बोले उसको, मिस, मिसेज बोल दिए, समझे, आंटी बोल दिए, आंटी बोले आंटी थोड़ा सा साइड हो जाना, तो गुस्सा हो गई यार, बोले आंटी तुम उसको बोलते हो, मैं कौन तुम जानते हो, तुम, मैं तुम्हारा आंटी लगता हूँ, मतलब तीस, तीस, पैंतीस, तीस साल के होगी, तो उसको मैंने आंटी बोल दिया, गुस्सा हो गई, बोले तुम हमको आंटी बोल रही है, मतलब ऐसा हो गई गुस्सा, लग रहा है लड़ाई झगड़ा कर लेगी। तो मेरे दोस्तों ने बताया नहीं यार आंटी नहीं बोलना चाहिए आपको, समझे, ये औरतें लोग ऐसा होती है, इसको <laughs> मतलब, अ, सिस्टर बोल दो, मिस बोल दो, चलेगा। तो बोला अच्छा अच्छा। तो यहाँ पे यही बारे में बोला जा रहा कि अगर मिस ग्रीन को अगर मिस बोल, मिसेज बोलते थे ना, तो वो क्या बहुत बोलते क्या मेरे पास छुट्टे नहीं पैसे, जाओ तुम यहाँ से। She is putting her garbage out for the weekly pickup on Monday. मतलब हर मंडे को ना वो मैं जो है वहाँ पे पिकअप करने के लिए आता था, तो वो गार्बेज वहाँ पे डालती है, मतलब साइड में घर के बाहर जो है ना गार्बेज डालती है। तो अ-, ऐसा मत करना तुम लोग भी, है ना, जब देखना आ, कोशिश करना मिस बोलने के लिए। तो जब मिस बोलते हो तो जो महिलाएं होती खुश होती है, ओह मेरा एज बहुत कम है, मैं तो अभी अठारह साल की हूँ, ऐसा है, है ना। तो तुम लोग ऐसा गलती मत करना। She goes away on weekend, वो जो है ना क्या करती है, जो मिस ग्रीन होती है वो वीकेंड मतलब समझ रहे हैं, छुट्टियां पे जाती है। कब कब जाती है, सैटरडे और संडे को छुट्टियां पे जाती है। We have to look at the big plastic garbage bag on her lawn. तो मुझे क्या होता है ना, उसके घर में जो बड़ा सा लॉन है, उस लॉन में एक बड़ा सा प्लास्टिक बैग देखा, ठीक है ना, but I don't say anything, लेकिन देखा कि उसके घर के लॉन में बड़ा सा प्लास्टिक फेंका हुआ है, रखा हुआ है।
तो मैंने कुछ नहीं किया, but I don't say anything about, मैंने उसके बारे में कुछ नहीं बोला। I just look at the garbage, मैं गार्बेज को देखा और अपना काम किया, समेट लिया, ठीक है ना। शी सेज टू मी, वो क्या बोलते हैं, go pick up the gum wrapper you threw on my lawn. क्या बोलता है, जाओ जाओ, बोलता क्या, वो मिस ग्रीन बोलती जाओ वहां पे वो गम रैपर जो पड़ा उसको उठाओ तुम लोग जा, तुम उसे गम रैपर क्या होता है ना, रैपर देखो जो चॉकलेट में जो चॉकलेट के ऊपर जो प्लास्टिक होता है ना उसको रैपर बोलता है, समझे, इस तरह के जो, तो बोलता है गो उठाओ उस रैपर को उठाओ वहां पे, है ना, और उसको लॉन में जो थ्री जो लॉन में मेरे जो लॉन में फेंके हुए हैं ना रैपर, उसको जाके उठाओ, चुनो उसको जाके, put in one of the plastic bag, और उसको चुन करके प्लास्टिक बैग में डालो। Didn't you anybody teach you not to little, little, हाँ लिटर, क्या बोलता है, लिटर मतलब फैलाना, गंद फैलाना, मतलब, अ, क्या बोलता है, पॉल्यूशन करना, इधर उधर फैलाना का मतलब आता है। बोलता है तुम्हें क्या तुमने, तुम नहीं चाह, तुम नहीं पढ़े हो, है ना, didn't you, didn't you, didn't anybody teach you, तुम्हें किसी ने नहीं बताया कि मतलब गंदगी नहीं फैलानी चाहिए। कौन बोल रहा, मिस ग्रीन बोल रहा है, इसको ऑथर को बोल रहा। I had my temper and pick my G gum wrapper and put it in a bag. एकदम बहुत गुस्सा हो गया था, इतना चिड़चिड़ी आ रहा था कि मतलब क्या बोलूं, मतलब वो रैपर बोलता है ना, सॉरी वो ऑथर बोलता है, इतना मुझे गुस्सा आ रहा था कि मैं क्या बोलूं, एकदम लगता कि दो झापड़ दे दे उस मिस ग्रीन को। बोला मैं आई, आई होल्ड माई टेम्पर, बहुत गुस्सा हो गया, एंड पिक, फिर भी मैंने गुस्से को कंट्रोल किया, काबू किया और उस गम रैपर को उठाया और बैग में डाल दिया। देन शी से, तब क्या बोलते हैं, and there is a law in this town about keeping dogs on a leash. Leash मतलब होता है पट्टा, जो कुत्ता के में, कुत्ता के गर्दन में पट्टा बांधता है ना उसको बोलता है पट्टा। तो बोलता क्या, इस, इस शहर में ना एक लॉ, एक कानून है कि अपने कुत्ते को लीज के साथ मतलब पट्टे के साथ बांध के रखना चाहिए। So why is your always over all over the place, तुम्हारा जो कुत्ता है इधर उधर क्यों भटकते रहता है, तुम क्या उसे पट्टे में बांध के नहीं रखते हो। कौन बोलता है, मिस ग्रीन बोलता है, इस शहर में कानून है कि अपने कुत्ते को लीज मतलब पट्टा से बांध के रखो, रस्सी से बांध के रखो। तो बोलता है वाई तुम्हारा डॉग क्यों इधर उधर मारा मारा फिरता है, फिरता है। That dog, that dog dig up my garden and messes up my yard. तो तुम्हारा जो कुत्ता है ना वो मेरे गार्डन को खोद खोद के एकदम गड्ढा कर देता है और मेरे यार्ड जो मतलब जो आंगन है जो पीछे उसको मतलब बेकार कर देता है, गंदा कर देता है। एंड लास्ट वीकेंड, और ला-, पिछले वीकेंड में बोला mister William saw it the tear open on of my garbage bag. पिछले वीकेंड मिस्टर, मिस्टर विलियम भी देखा है कि तुम्हारा कुत्ता जो है गार्बेज, मेरे गार्बेज में जो है ना वो फाड़ फूड़ करा था। गार्बेज बैग समझ रहे हैं ना, गार्बेज जो मैं गार्बेज रखता हूँ साइड में, उस बैग को फाड़ फूड़ दिया था तुम्हारा कुत्ता। इसलिए कुत्ते को ना अपना प्लास्टिक से क्या बोलता है, रा-, लीज होता है ना, पट, गले का जो पट्टा होता है कुत्ता देखता है ना बांधता है ना, उस पट्टे से तुम लोग बांध के रखो उसको बोलता है। Well I say but I can't think of anything to go with then. मतलब राइटर बोलता है मतलब मुझे कुछ नहीं बोला, क्या बोलूं कुछ समझ में नहीं आ रहा था, है ना, उसको कुछ नहीं बोला। Then I see I see she is piling newspaper next to her garbage. तो क्या बोलता है, फिर क्या मैं देखता हूँ कि जो न्यूज़पेपर है ना, उसको न्यूज़पेपर को गार्बेज बैग में उसको सरिया सरिया करके रखती है, गार्बेज बैग में रखती है न्यूज़पेपर को। फिर क्या बोलता आगे, listen Miss Green, Miss Green सुनिए, आई से, ऑथर बोलता है, थोड़ा सुनिए इधर, क्या बोलता है, save those paper for school pickup. बोलता है ये सब पेपर को बचा कर रखिए स्कूल पिकअप के लिए, स्कूल पिकअप वाला आएंगे और तुम्हारा जो पेपर है ना वो ले चले जाएंगे। And they can be made into new paper, और उस पेपर को नया पेपर बना देंगे, क्योंकि गार्बेज बैग में डाल दीजिए तो गार्बेज बैग तो फेंका जाएगा, है ना। तो बोलता कि इस गार्बेज बैग को ना, ये जो पेपर आप जो फेंक रहे हैं ना, उसको फेंकिए मत, उसको गार्बेज बैग में मत डालिए, उसको रहने दीजिए, स्कूल पिकअप के लिए आएगा तो आपको पेपर ले चल जाएगा और वो उससे नया बैग, नया पेपर बनाएगा। Save aluminium cans, aluminium cans क्या होता है, देखते हैं ना, कोका कोला पीते हैं या तो कैन एक आता है कोका कोला वाला डिब्बा टाइप का, प्लास्टिक टाइप का एल्यूमिनियम रहता है, तो बोलता है इन सबको भी बचा के रखिए ताकि इससे भी नया एल्यूमिनियम बनाया जा सके। Like the last school pickup, तो बोलता है अच्छा अच्छा, जो पिछली बार भी मैंने ऐसे किया, ऐसे किया। Like the last school pickup, she ask, कौन बोलती है, ग्रीन बोलती है, अच्छा पिछले बार भी तुमने ऐसे ही बोला था। When you said you'd come back pickup them but you never showed up, बोलता कि पिछले बार भी तुमने ऐसे ही बोला था, मैंने पिकअप कर स्कूल के छोड़ा था, लेकिन तुम तो आए नहीं, है ना, तुम तो आए नहीं, तुम तो दिखाई नहीं दिए, इसको उठा के नहीं ले गए। It is either to throw them I then away a few at a time then have a big mess like that. तो बोलता कि ये तो मेरे लिए बहुत आसान है ना कि हम थोड़ा दूर चल के उसको वहीं पे जाके फेंक दे, है ना, ये तो मेरे लिए आसान है, लेकिन तुम तो आते नहीं हो, हम क्यों यहाँ पे रखें। I get try to trying to miss get Miss Green to do something about ecology. बोलता है मैंने बहुत ही कोशिश किया मिस ग्रीन को समझाने के लिए ECOLOGY के बारे में, लेकिन वो कहाँ समझती है ना, नहीं समझती। I go to Mister Johnson, आप कहाँ गया, मिस्टर जॉनसन के पास गया। तो किसके किसके पास गया, सबसे पहले तुम लोग कमेंट करेगा किसके किसके पास गया। सबसे पहले गया मिस्टर विलियम्स के पास गया, उसके बाद मिस ग्रीन के पास गया, और थर्ड लास्ट में कहाँ गया, मिस मिस्टर जॉनसन के पास जाता है। तुम लोग सब एक लाइन से कमेंट करो। He makes a run for his car, वो क्या कर रहा था, अपने कार की तरफ जा रहा था, है ना। But I can run faster than he can, मतलब उसको कार से पहुंचने से पहले मैंने मैं कार पे पहुंच गया। मतलब मिस्टर जॉनसन से को भी आ, वो उसका घर वगैरह साफ सुथरा करता था, वो मतलब कचरा मतलब उठाता था। तो बोलता मिस्टर जॉनसन अपने कार की तरफ जा रहा था, तो मैंने दौड़ के गया और उससे पहले कार के पास पहुंच गया हम, ये बोलता है राइटर बोलता है। Just trying to get to the post office before it close, he says huffing and देखो huffing and puffing, huffing and puffing मतलब होता है हफ्ते हफ्ते बोलना, हाँ ऐसे बोलता हफ्ते, अरे अरे बहुत ऑफिस बंद होने वाला है, तुरंत तुरंत जा रहे हैं, अभी जाने की कोशिश कर रहे, जस्ट मैं जाने की कोशिश कर रहा हूँ, मेरा ऑफिस, ये पोस्ट ऑफिस जो है बंद होने वाला है। कौन बोलता है, मिस्टर जॉनसन बोलता है, किससे, मिस से बोलता है, मतलब ऑथर से बोलता है। You got time, तो बोलता है अरे आपके पास तो बहुत टाइम है, you got time, आपके पास तो बहुत टाइम है। You even got time to walk, आप तो आपके पास इतना टाइम है कि आप पैदल जा सकते हो। इट्स ओनली टू ब्लॉक, ये तो बस दो ब्लॉक के बाद आप, आप दो ब्लॉक्स के बाद ये पोस्ट ऑफिस है, ये तो बहुत आसान है, है ना। ये तो बहुत मतलब कार जिससे जाने की क्या जरूरत है, आप पैदल जा सकते हो। ये तो तुरंत दो घर के बाद, ब्लॉक्स मतलब समझ लो एक बड़ा बड़ा बिल्डिंग होता है ना, उसको ब्लॉक्स बोलता है, तो दो ब्लॉक्स के बाद ही तो है पोस्ट ऑफिस, आपको कार से जाने की क्या जरूरत है। You shouldn't take your car when you don't need, आपको कार लेने की नहीं चाहिए, है ना, आपको कार लेने की क्या जरूरत है जब आपको कार की जरूरत ही नहीं है। The walk would be good exercise and save on gas. तुम्हारा तुम वॉकिंग करना तो अच्छा, पैदल जाइएगा तो आपको क्या होगा, एक एक्सरसाइज है, एक पैदल जाना एक अच्छा एक्सरसाइज है, और इससे आपका गैस बनेगा, बचेगा, पेट्रोल भी बचेगा, है ना, एंड नॉट पॉल्यूशन, और हमारा जो एयर है वो भी पॉल्यूट नहीं होगा। इसी को तो ECOLOGY बोलते हैं ना, इसी को ECOLOGY बोलते हैं। दे श्योर से आर आई से, तो मैंने मतलब श्योर से बोला हाँ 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 इसी को ECOLOGY बोलते हैं ना, जॉनसन वेरी गुड, इसी को ECOLOGY बोलते हैं। We had a lot about trees and ecology in school, बोला मैंने स्कूल में पेड़ के बारे में बहुत, मैंने स्कूल में ECOLOGY और पेड़ पौधे के बारे में बहुत सारी बातें पढ़ी हैं। They makes air better the stuff like that, बोलता कि ये जो है ना एयर को बेहतर बनाता है और भी कोई चीज को एकदम साफ करता है, इसलिए पेड़ को बचाना बहुत जरूरी है, ECOLOGY बचा, बचा, बचाना जो है बहुत जरूरी है। अब देखो सी, अब देखो वो जो मिस्टर जॉनसन है वो देखो इसको कैसे लताड़ता है। एक्चुअली क्या ना, मिस जो राइटर है ना वो अपना बचपना की बात बताता है, जिसका जिम नाम रहता है इस कहानी में, ठीक है ना। तो अब देखो जो जॉनसन है इसको जॉनसन देखो कैसे जवाब देता है अच्छी तरीके से, बोलता है see that tree over there, तुमको वहां पे एक पेड़ दिखाई दे रहा, he said pointing to where this isn't in any tree, तो मतलब हाथ से इशारा करते बोलता है तुमको उधर कुछ पेड़ दिखाई दे रहा, हाथ को इशारा करके बोलता है मिस जॉनसन। तो बोलता है क्या ऑथर बोलता है I don't see any tree, tell I tell him, नहीं नहीं कुछ तो पेड़ वगैरह नहीं दिखाई दे रहा है ना, मैंने उसको बोला। ऑफ कोर्स नॉट, हाँ बिल्कुल नहीं, वहां पे पेड़ ही नहीं है तो कहाँ से दिखाई पड़ेगा। ही सेज, जॉनसन बोला, and no grass either because you because you made path there taking a shortcut from Mrs Green's. बोलता क्या, हाँ हाँ वहां पे पेड़ बिल्कुल पेड़ नहीं है, तुमने ना तो वहां पे कोई घास है ना तो पेड़ है, तुमने तुम जो मिस ग्रीन के पास जाने के लिए शॉर्टकट रास्ता जो तैयार कर लिया ना, उससे उसकी वजह से वहां पे पेड़ पौधा नहीं है। There was a little tree, वहां पे छोटा पेड़ था, just starting to get bigger than until you killed ही, मतलब वहां पे छोटा पेड़ था लेकिन तुमने उसको कुचल दिया है। मिस ग्रीन के पास जाने के लिए शॉर्ट रास्ता बनाने के लिए तुमने क्या किया, उसे पैरों से कुचल दिया। वो बेचारा अभी बढ़ने वाला था, एक छोटा सा पेड़ था अभी बढ़ने वाला था, लेकिन वो बढ़ा नहीं, बढ़ने से पहले तुमने उसे कुचल दिया, मार दिया। It by trying to jump over it, every day, तुम उसे रोज आते हो जाते हो, रोज कुचलते हो, याद है तुमको, रिमेंबर, तुमको याद है? बोलता ओह हाँ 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 मुझे याद है, ऐसे बोलता है ना, हाँ हाँ मुझे याद है। And talking about no driving when you can walk, और बोलता क्या, और तुम हमको बोलता ड्राइविंग करने के लिए नहीं बोलते हो, तुम मुझे चलने के लिए बोलते हो। कौन बोला? जॉनसन बोलता है इसको, ऑथर को। और तुम हमको बोलता है ड्राइविंग नहीं करो, हमको चलने के लिए, पैदल चलने के लिए बोलते हो। You drive your motor bike round and round your backyard all summer, बोलता कि जब समर का मौका, मौसम आता है तो अपने बैक यार्ड में, है ना, अपने आंगन में क्या करते हो, मोटर बाइक को कैसे घुमाते रहते हो तुम लोग। And your snow mobile, snow mobile मतलब क्या, बर्फ में चलने वाली गाड़ी, स्नो मोबाइल ऑल विंटर, और जो विंटर का मौसम आता है तो कैसे ने बर्फ वाला, बर्फ, बर्फ वाली गाड़ी को कैसे ड्राइव करते हो। तो it isn't that wasting power and making noise pollution too. तो बोलता क्या तुम जो ये मोटर बाइक को जो तुम चलाते हो समर की छुट्टियों में अपने आंगन में पूरा घुमाते रहते हो, रौंदते रहते हो, और जो विंटर में जो तुम स्नो मोबाइल को तुम चलाते रहते हो, तो क्या ये तुम्हारा पावर वेस्टिंग नहीं है, ये नॉइज पॉल्यूशन नहीं करता है? अब उसको मिस्टर जो है ना जॉनसन जो है पूरा अच्छे तरीके से उसको बता रहा, बट इट इज फन. क्या बोलता है, देखो देखो ये ऑथर बोलता है अरे रे रे ये तो मजाक था, मजाक तो मैं कभी कभी कर लेता हूँ, अपना एंजॉयमेंट के लिए कर लेता हूँ। कौन बोलता है? मिस्टर जो ऑथर इसको बोलता है मिस्टर जॉनसन को, अरे ये तो मजाक था, मैं कभी कभी मतलब ऐसे ही मतलब मन नहीं लगता तो मैं कर लेता हूँ एंजॉय के लिए। Well done, I enjoy taking the car the post office. तो बोलता अच्छा अच्छा, तो मैं भी तो वही काम कर रहा हूँ, मैं भी पोस्ट ऑफिस जाने के लिए एंजॉय से एंजॉय कर रहा हूँ, कार चला रहा हूँ। ही सेज, मैं जॉनसन बोलता but now you have made me too late, लेकिन तुमने मुझे बहुत लेट कर दिया, तो ऑफिस भी बंद हो गया होगा। मतलब उसको अपने बातों में फंसा कर रख लिया और बोलता अब तुम, तुमने, तुमने तो मुझे बहुत लेट कर दिया है ना, तुमने तो मुझे बहुत लेट कर दिया, मैं ऑफिस में ना जा पाऊंगा, अब तो मेरा पोस्ट ऑफिस बंद हो गया। He goes in the house looking every very mad, मतलब गुस्साते हुए अपने घर चला गया mister Johnson. Then remember he hasn't paid me, तो उसे मतलब याद आया कि हाँ हाँ उस, उस टाइम जो जॉनसन से मैंने जो बातें की था ना, तो मुझे कुछ पैसे वैसे नहीं दिए थे। But I decide to wait until next, मतलब बोला कि अब हम जो नेक्स्ट सप्ताह जब जाएंगे तो उससे हम पैसा ले लेंगे, उतना दिन तक हम वेट कर लेंगे। At least I made him not pollute with his car for, तो बोलता कम से कम तो मैंने उसको बातों में फंसा कर रखा, कम से कम वो तो पॉल्यूशन तो नहीं होने दिया उस दिन, है ना, और एक दिन तो मैंने पॉल्यूशन होने से बता, बचा लिया। तो बोलता I don't, I don't talk to the rest of my route about ecology. तो बोलता क्या, मैं जो अब ECOLOGY के बारे में, अब ये बेचारा ना, मतलब जॉनसन ने इतनी सारी बातें बोल दिया कि अब बेचारा ये भी जो राइटर है वो भी परेशान हो गया। मतलब कैसे बोलता है ना, कोई आदमी काम कर रहा कर रहा तो अब कहते हैं कि जब भी किसी को दूसरा बोलो तो पहले अपने में झांक लो, है ना। जब भी आप किसी को कोई बात बता रहे हो ना तो पहले खुद वो देखो वो खूबी आप में है या नहीं है। लेकिन ऑथर के पास ऐसा खूबी कुछ नहीं है। तो जॉनसन ने सारा कुछ देख लिया, पूरा पोल खोल दिया ना अच्छे तरीके से। तो बोलता क्या अब, लेकिन ECOLOGY के बारे में अब हम कभी बात बात नहीं करेंगे, कुछ भी नहीं बात करेंगे। It's a very boring work, बहुत ही बोरिंग सा काम है ECOLOGY के बारे में बातचीत करना, बहुत ही बोरिंग सा काम है।
कौन है, कौन बोलता है ये जो है आ, जो राइटर है वो बोलता है कि ECOLOGY के बारे में अब हम बात बात नहीं करेंगे, बहुत ही बोरिंग सा काम है ये, ये ECOLOGY के बारे में बात करना बहुत ही बोरिंग सा काम है। But when I get home, जब मैं घर गया तो I see my mother using the electric mixer. तो जब ऑथर बोलता है जब मैं घर गया ना तो देखा क्या कि मेरी माँ जो है ना इलेक्ट्रिक वाला मिक्सर जो है ना, मसाला मस, बनाने वाला मशीन होता है ना इलेक्ट्रिक मिक्सर, तो इलेक्ट्रिक मिक्सर यूज कर रही थी वो। You should, you should do that with your old egg better. कौन बोलता है? मिस्टर ऑथर बोलता है। ऑथर क्या बोलता है अपनी माँ से, माँ आपको तो ये पुराना वाला जो है ना रखा हुआ पहले वाला जो इलेक्ट्रिक मिक्सर है उसको यूज करना चाहिए, आप इसको क्यों यूज कर रहे हैं, है ना। आई पॉइंट मतलब हाथ से इशारा करते हुए अपनी माँ को बताया। सेव ऑन इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी को बचाइए माँ। Women use to many electricity thing, क्या होता है, women use to many electric things, औरतें जो है ना बिजली वाले सामान को, बिजली वाले जो सामान होता है वस्तु उसको यूज करना बहुत पसंद करती है, है ना, बहुत ज़्यादा यूज करती है। मतलब ये ऑथर अपनी माँ को बोल रहा कि औरतें लोग ऐसे ही होती है क्या, इलेक्ट्रिक वाला सामान बहुत ज़्यादा यूज करती है, मतलब काम नहीं। जैसे कि अब क्या होता है, देखो इलेक्ट्रिक मिक्सर आ गया, अब घर में क्या होता है ना इलेक्ट्रिक मिक्सर से मशीन हाथ चला लेता है, है ना। लेकिन पहले क्या होता है सील पे, अभी भी घर में ना सील लोढ़ा होता है ना मसाला पिसता है, लेकिन वो रियल में बड़ा ही मज़ेदार होता है। अभी भी मेरे भी घर में है, मेरे खुद अम्मी अभी सील वाला जो मसाला पिसाता है ना उस पर पीसती है, और वो मसाला खाने, वो मसाला खाने का बड़ा ही मज़ा आता है सब्जी में। लेकिन जो इलेक्ट्रिक मिक्सर से होता है उसका थोड़ा सा मज़ा अलग हो जाता है। तो बोलते हैं कि औरतें लोग को ऐसे ही होती है, इलेक्ट्रिक वाला थिंग बहुत ज़्यादा यूज करती है। She said in very cold voice, अब उसकी माँ गुस्सा हो गई, एकदम गुस्सा हो गई एकदम, और बोली क्या, she so, so who watch TV 27 hours a day around ever here. तो बोलता क्या, अच्छा अच्छा, तो टीवी 27 दिन में 27 घंटा टीवी कौन देखता है, कौन बोल रहा है, उसकी माँ बोल रही, ऑथर को बोल रहा है, अच्छा तो तुम मुझ-, मुझे बता रहे हो दिन में 27 घंटा टीवी कौन देखता है, हालाँकि दिन में तो 24 घंटा होता है, लेकिन बोला दिन में सत्ताईस सत्ताईस घंटा टीवी कौन देखता है यहाँ पे, और is that some other kind of electric electricity, और दूसरे इलेक्ट्रिसिटी का यूज कैसे करते हो तुम। तो बोलता सी व्हाट आई मीन, मतलब मेरा कहने का मतलब है, कौन बोलता है, ऑथर बोलता है, अरे मेरा कहने का मतलब ये है nobody is willing to do anything about ecology, कोई भी ECOLOGY के बारे में बात करना ही नहीं चाहता है। मतलब ऑथर बोलता है, राइटर बोलता है, मेरा कहने का मतलब ये है कोई भी जो ना ECOLOGY के बारे में बात ही नहीं करना चाहता है एक्सेप्ट मी, लेकिन मैं करता हूँ। ये कौन बोलता है, ये ऑथर बोलता है, कोई नहीं करना चाहता ECOLOGY के बारे में बात, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मैं ECOLOGY के बारे में बात करूँ, and nobody listen to me, और कोई बड़ी मेरी बात, कोई भी ना मेरी बातों को तो सुनता ही नहीं है। तो इस तरह से यहाँ पे कहानी हो जाता है एंड, है ना। तो ये था ECOLOGY के बारे में। अब देखो एग्जाम में जो सवाल जो आता है ना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैं कल 12 बजे कराऊंगा, ठीक है, इसका सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है ना कल 12 पीएम में पक्का से करवाऊंगा, ठीक है। अब देखो ये जो सवाल आप इतने सारे अच्छे तरीके से एक्सप्लेन मैं कर दिया हूँ, तो अब जब सवाल आएगा ना तो सवाल एक सवाल भी नहीं छूटने वाला है। एग्जाम में सवाल क्या बोलता है ना, बीच बीच में सेंटेंस छोड़ देता है, तो आप जब सवाल को जब पढ़िए तो आप ऑटोमेटिक दिमाग में आ जाएगा कि ये सेंटेंस क्या बोल रहा था वहां पे, है ना। और ऑप्शन को देख करके ऑटोमेटिक आप जो है ना समझ जाएंगे कि अच्छा ये वर्ड यहाँ पे फिल होना मांगता है, ठीक है। तो फिल इन द ब्लैंक्स भी आता है।
अच्छा गुस्सा हो रही है, चलिए चलिए, ये कहानी है, कहानी तक रहने दीजिए, ठीक है ना। तो कहानी में इन्होंने जैसा बताया ECOLOGY, और ये जरूरी है हमको ECOLOGY बचाना, ECOLOGY को सेव करना बहुत ही जरूरी है। लेकिन ये बोलना आसान है, करना बहुत है, मतलब क्या बोलते हैं, बोलना आसान है, करना बहुत ही मुश्किल है। तो फिलहाल ये लेसन को यहाँ पे एंड करते हैं। किसको कुछ समझ में आया, मजा आया कि नहीं आया? और देखो कल बात सुन लो, आज ना ये पढ़ा दिया हूँ, कल इसको टेस्ट लूंगा, मतलब यूट्यूब पर कल जो है तो बारह बजे जो है इसका ऑब्जेक्टिव करवाऊंगा, और पाँच बजे फिर पाँच बजे शाम को इसका वेबसाइट पे टेस्ट होगा, ठीक है। इसी को, इसी लेसन का वेबसाइट पे मैं टेस्ट लूंगा, ओके। तो आपको समझ में आया है ना, कहानी समझ में आ गई कि क्या क्या कहानी है। तो बात याद करो, सबसे पहले तुम एक बार टाइप करो, नीचे कमेंट में टाइप करना कि जो Joan Lexau जो ऑथर है पहले किसके पास जाता है, उसके पास, उसके बाद किसके पास जाता है, और तीसरे बार में किसके पास जाता है। तीन आदमी के पास जाता है ना, उन तीनों का नाम लिख के तुम लोग कमेंट करेगा, ठीक है। उम्मीद करूंगा कि आपको समझ में आएगा। सबका कमेंट नीचे करना है, तीनों नाम, तीनों का मतलब पहले किसके पास गया, फिर किसके पास गया, फिर किसके पास गया, ओके। इन तीनों का नाम लिख करके कमेंट करना, ओके। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, कल बारह बजे सुबह वेट करेंगे आप लोग, और बारह बजे दिन में, सॉरी बारह बजे दिन में आपको मैं इसका सारा objective question A to Z एकदम अच्छे तरीके से क्लियर कर दूंगा। ओके चलो, that's all, thank you everyone, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Okay, good bye, good night, जय है ना, जय हिंद।